श्रीक्रिष्ण कन्हे आलाल कीजै श्री नियानन्द स्वामी कीजै श्री प्राणनाथ प्यारे कीजै श्रवन अंदर सुख क्यों कहूं जो शुख शाबर आरामा क्यों निकसे रुह इनसे ए अंगर शुख श्यामा श्यामा श्रीक्रिष्ण कन्हे आलाल कीजै श्री राज्जी के अंगों का वरनन है उसमें भी अभी स्रवन अंग की बात कर रहे हैं स्रवन इंद्रे की और स्रवन नाशिका ये मुखारविंद में मुखमंडल में जो भी अंगा है ना दोनों तरफ स्रवन है मुखारविंद है नाशिका है नयन है, इनकी बात चद रही है अंगरूह अरसकी नाशिका ए बलजानत रूह को कोई परमधाम के दिवियश्वरूप उनके नाशिका अंग उसकी ख्षमता को ब्रह्मात्मा ही जान सकती है ए बलजानत रूह को कोई ब्रह्मात्माओं में ये ख्षमता है ये कोई-कोई ही समझ सकते हैं चोदे तवका सुन्न फोड़के इतले तारसकु सबोये तो अब ये ब्रह्मात्माओं में कैसा सामर्थी है तो नश्वर जगत में होते हुए भी ये चोदा लोग को पार करके परमधाम का सुख ग्राण कर शकती है यदि ब्रह्मात्मा स्वयम को नश्वर जगत में मान ले तो भी वो परमधाम के सुखों का अनुवब कर सकती है इतनी क्षमता उनके पास में है ऐसा बलरू अरशके तो बलह कहो सी किनविद जब परमधाम की आत्माओं में ऐसा सामर्थी है तो पूर्ण ब्रह्मा परमात्मा में कैसा सामर्थी होगा उसका तो कोई परावारी नहीं है ना ए बेवरा जाने पाक मोमिन पवित्र परमात्माई इस बेवरन को समझ सकती है जिना हक अरश दिल शुध जिनके धाम दिल में पूर्ण परमात्मा की समझ है ऐसे परमात्माई ये सब जान सकती है सुख कहों मिठी जुवान के, के सुख कहों लाल अधुर, धामदने के मिठी वानी उसके सुखों की बात करें, या उनके लाल अधर की बात करें, के सुख कहों रस भरे वचन, उनके रस भरे वचन, उनकी बात करों. अब यहां जुवां कहने से मुख मीठी जुवां कहने से मीठा बड़ा सुन्दर मुख उसकी बात समझने पड़ेगी और नीचे बचन की बात नीचे कह रहें जो बोलत माहें मधूर हैं जो मधूर बचन बोलते हैं तो उनकी वानी की विशय में तो उसमें प्रेम ही प्रेम टपकता है दो माहों माहें जब बोल ही जब दोनों स्वरुप पहले आया था सिंगासन में विराजमान है जब दोनों स्वरुप परशपर बाचित करते हैं सुरेराज जी और श्यामा जी तब मीठे कैसे लगा तो कितने अच्छे लगते होंगे कितना अच्छा लगता होगा उनकी श्युवा कैसी लगेगे कोई रूह जाने अरशकी जिनाह कहुकुम जागरित कोई रूह जाने अरशकी परमधाम की आत्माएं इस बात को समझ सकती है जिनाह कहुकुम जागरित जो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के आदेश से जागरित हुई है वही ये बात समझ सकती है जानों के जोवन चड़ता ऐसे नीत देखत नावतन तो जैसे ऐसा लगता है कि मनों उनका नित्यन योवन बढ़ रहा है पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का स्वरूप है पूर्ण होने से उसको युवा स्वरूप कहा है तो युवा में जैसे शरीर युवा होता है तो एक प्रकार से पूर्णता आ जाती है शरीर की पूर्णता आती है उसके बाद में फिर देरे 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 वह घटने लग जाते हैं तो इस एसाव से पुरुन प्रह्म परमात्मा की पूरुनता को देखकर के नित्य योवन का तात्परि उनकी पूरुनता को और उसमugen देखते हैं तो नविंता दिखाई देती है, नित्य नूतनता उसको देखते हैं, गुन पखा अंगा इंद्रियां, बढ़ता नूर रोशन, उनके दिब्या शरूप के गुन अंगा इंद्रियां जो भी बताएं, तो बढ़ता नूर रोशन, उन्से निकलने वाला प्रकास से वो निरंतर प्रकास से उसकी चमक तो नित्य प्रति बढ़ रही हो, ऐसा लगता है, पूरन श्वरूप एही देखा ही, इसका सुरत के संग, तो ये ऐसे पूरन श्वरूप को ब्रह्मा आत्मा ही जान शकती है, क्योंकि इसका सुरत के संग, तो वो ऐसे पूर्ण ब्रह्मा प्रमात्मा को स्वरूप के साथ में, तो उनके साथ में ब्रह्मा आत्मा रहती है, इसलिए उसके समझे संग ही है, बंद बंद सब इसका के और इसके अंगा उंगा तो बंद बंद का तात्परिय है जैसे शरीर है उसके संद संद बंद बंद जहां जहां जूड़ है तो सभी प्रेम से वो अंगों का परश पर जुड़ना वो भी प्रेम का ही है और अंगों अंग में रोम रोम में प्रेम है गुना पकत सवा इसक के सुई इसक बोले रशरंगा तो उनका पूरा शरूपी प्रेम का है इसलिए वो प्रेम की ही बातें बोलेंगे सवा इंद्रियां इसक की इसक तत्व रशधात जैसे नश्वर शरीर को समझते हैं तो उसमें अलाग-अला गेंद्रियां होती है तो शरीर में भी बिनन बिनन परकार के धात्व हैं रश है, तथ्या है तो ऐसे समझ लेहं तो परांधाम का पूरून शवरुप है वो प्रेम कही है पिंड प्रकृति सव इसक के नश्वर शरीर में पिंड है उसका प्रकृति उसका सुभाव है तो वैसा होता है ऐसे परंधाम के इंदिव्य स्वरूप में जो कुछ भी है वो सब प्रेम कहा है इसक भीगे अंग गात मानों पूरा-पूरा स्वरूप है वो प्रेम से ही इगा हुआ है बात विचार सव इसक के इसके इगान इलम अब वो प्रेम का कहने से अब मुझे से द्रभीत होना गलित होना अब यह तो लोकिक उसमें लोकिक दृष्टिशे कहा जा रहा है तो परंधाम का तो शरूप भी बिन्न है और परंधाम की परिष्टिती है अलग ह होती है किन्तो दुनिया को जो जिस प्रकार से हम देख रहे हैं उसी के आधार पर समझेंगे तो समझने में सारल हो जाएगा इसलिए इस प्रकार के उधारन दिये हैं तो पिंड़ प्रकृति सब इसक के तो शरीर है फुष्कशभाव है सब प्रेम से और पूरा-पूरा भी कहत हो कुमा तो परमधाम के ऐसे दिव्य शरूप की बाते इस नश्वर जगत में कैसे कहा जाए तो इतना जो कहा जा रहा है ये भी अक्षराति धामदनी ने अपने आदेश के द्वारा कहला आया है बांकि तो ये बताया ही नहीं जा सकता सबपाड़ा जीजन इतैसक की इसक ये अरश विशाथप्रमधाम के सभी सामग्रिया तो प्रेम की ही है रूए हादी अंग इसक के इसक सूरत हकजाता ब्रहात्माय है स्रिश्यमा जी के अंग है, हादी अंग है, इसका कि स्रिश्यमा जी के प्रेम के अंग है, और इसका सूरत हकजात है, तो इसलिए हकजात ब्रह्मी सृष्टी जो परमधाम की संपूर्ण सृष्टी वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की प्रेम की ही है, शेज स्वभाब सबस्क कि साहद स्वभाब सब कुछ प्रेम का है इसक की वाइदत परमधाम से जो भी अद मीद र सène चाही जो गाý दाम परम धाम वह सब प्रेम कही है मोहल मंदिर सब इस्क की उपर तले सब इस्क मोहल मंदिर सब प्रेम कहें और उपर तले जहां भी कहें रंग भवन की बात करते हैं तो प्रथम भूमिका कहें और उपर दस्मी आकाशी कहें सब प्रेम कही है प्रेम कही है, दसों देशाव में प्रेम ही प्रेम है, इसक उठकया, बैठकया, उठना बैठना यह सब प्रेम कही है, यह अरश सारा इसक का और इसक रुओन निश्वत इस प्रकार समझना की सारा प्रमधम प्रेम कही है, और इसक रुओन निश्वत ब्रमात्माओं का परश पर शम्मंद है वो भी प्रेम का ही है इसक बिना जरा नहीं प्रेम के बिना तो कुछ है नहीं सब हक इसक न्यामत तो परमधाम की जो भी नियामत है संपदा है उसा पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का प्रेम ही है ने का कही हक इसक की पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की प्रेम की बात थोड़ी सी यह बताई है पर इसक बड़ा विष्थार किन्तो प्रेम का तो कोई पारावारी नहीं है उसका विष्थार बहुत बड़ा है इनको वर्नन नहोबई ना हावे माहे सुमारा प्रेम का वर्नन ही न प्रेम की थोड़ी सी और बात भी समझा देते हैं अरश आशिक मासुक की जो और भी आवे नजर तो परमधाम का ये जो प्रेम है आशिक और मासुक पूर्ण प्रम प्रमात्मा और अनुरागिनी आतमाओं का परश्पर प्रेम है ये दूसरों को थोड़ा सा समझ में आजाए उस प्रकार से भी थोड़ा सा बता देते हैं उनको समझाने के लिए फिर क्या किया तो उसके लिए कह रहे हैं रब्द हुआ इसक काहा काहा दी कि खिलवतमा है तो परमधाम में स्रेराज्जी, स्यामाजी और ब्रह्मा आत्माओं में परश्पर संबाद हुआ इतकम ज्यादा है नहीं अरस इसक बेवरा ना है तो परमधाम में तो क्या है कि प्रेम का विवरण ही नहीं हो सकता क्योंकि वहां कम ज्यादा वाली बाती नहीं है इसलिए ए बेवर आती तो हो वहें जित बिच्वा होए इसका निरुपन तो वहीं हो सकता है जहां बियोग होता हो सो तो बाहेदत में है नहीं हुए बिच्वा माहें दोए अद्वेत भूमिका में बियोग तो है नहीं और बियोग है तो कहां? वे बिचोवा बिचोवा मरला बियोग माहें दोवे द्वेत भूमिका में हो सकता है हके चाया कों वेवरा देखां उरूहों को तो अक्षराति धामदनी ने सोचा की चलो ब्रहमा आत्मों को निरूपन करके दिखा देते हैं इस करना पाईये बिना जुदागी तो क्यों हो वेवायद अत्मों तो परमधाम में तो यह संभवी नहीं है क्योंकि यह निरूपन तो बिना जुदागी जुदागी के बिना इस करना पाईये का तात्परी प्रेम का निरूपन नहीं हो सकता था तो अब यह बियोग परमधाम में हाई नहीं इसलिए ताथें दैनेक फरामोशी इसलिए थोड़ा सा वो एक वो भ्रहम का जाल आवरण ऐसे पहला दिया प्रकट कर दिया रूपन को महें आरशा परमधाम में ही तो ब्रहमात्मां को एक थोड़ा सा वो एक परदा सा दिखाई दिया हश्ची करने इसक की देखे कोन कम कोन सरस यह प्रेम की हश्ची करने के लिए कि कोन ब्रहमात्मा अक्षरातित धामधनी से देरंतर प्रेम करती है कोन भुल जाती है यह सब दिखाने के लिए यह जूठा खेल देखाईया यह जो चौधे तबक तुनस्वर जगत का यह खेल है यह चौधे लोग का तो इसलिए दिखाया हम जाने आये खेल बीच में जीता तरफ न पाईये हक तो हम ब्रमात्माओं को ऐसा लगा कि हम तो इस दुनिया में आये और जहां पुर्ण ब्रमात्मा के विशाय में कुछ पता ही नहीं है उनकी दिशा का ही पता नहीं है यह तो इसका कहां पाईये आग पानी पत्थर पूज तो यह तो ऐसी विवस्ता है तो प्रेम की कोई विवस्ता ही नहीं है यह तो आग पानी पत्थर कोई अपना अपना इ एक निमेश के लिए देखा, किन्तु लगता है कि ये कितना समय बित गया है, ऐसा फिल होता है. जूट हम देखिया नहीं, जूट रहे, इना हमारी नजर वह ऐसे देखा जाए, तो हमने जूट को देखा भी नहीं है, और हमारी दृष्टी के सामने जूट भी नहीं सकता है. पटा आड़े खेल देखा या, इसलिए एक परदा जैसा बना करके, तो उसके माद्यम से एक खेल देखाया है, सो देने इसका ख़बर और ये प्रेम को समझाने के लिए. ऐसा खेल देखाया, जाने हमा आए माए, इना ऐसा खेल देखा दिया, तक कि हमें लगा कि देखते ही, हम इसी के अंदर आगए, इसका हमा में जरा नहीं, सुद अहकन आप वतन तो हमें ये लगने लगा कि हमारे अंदर तो कोई प्रेम है नहीं, ना तो पूर्ण प्रमु की समझ आए, ना स्वयम की समझ आए और नहीं परमधाम की समझ आए, हम तो सब कुछ बोल गए है, इन इसके हमारे ऐसा किया, जो जूठे चोदे तबक, तो इसी प्रेम ने, हमें प्रेम दिखाने के लिए, हमारे प्रेम की परिक्षक के लिए ही, अक्षराति धाम दने ने यह सब किया है, हमारे प्रेम ने क्या कर दिया, जो जूठे चोदे तबक, इन जूठे चोदे तबक को भी चोदे लोग को भी तिन सबों कायम की, उनको भी अखन कर दिया, ऐसे हमारे ऐसा तो हमारे प्रेम है, मतलब अक्षराति धाम दने का दिया हुआ, यह प्रेम है, यह कुछ दिखती नहीं है एक अजरा कोई ना बच्या भी ना आस्मान धरन आश्मान और धरती के बीच में दूसरा कुछ बचाई नहीं तो प्रेम ही दे प्रेम है दूसरा कुछ दिखता ही नहीं है हम जाने इस का नहम पे हम पर अहसे नूर जमाल हम तो दुनिया का खेल देखते देखते ऐसा समझने लगे कि हमें हमारे पास कोई प्रेम नहीं है अक्षराते धाम दने हम पर हसी करेंगे हमारे इसके ब्रह्मान का किया जो ऐसा हाल तो हमारे प्रेम ने पूरे ब्रह्मान की ये श्थिति बना दी है इस वास्ते खेल देखाई या वास्ते बेवरे इसके तो खेल इसलिए देखाया कि प्रेम का निरूपन हो सके यह जो प्रेम है वो अक्षरातित धामदनी का है और बड़ा तो वही होगा ना तो हमारा है तो उनका दिया हुआ ही है यह अनुभब करवाने के लिए खिल दिखाया है कोई आया ना गया हम हमें बैठे अरश में देखे हमारे में कोई आना जाना कुछ हुआ ही नहीं हम तो परमधा में बैठ करके सब देख रहे हैं कहे मामत हुकमें देखाया ऐसी कर हिकमत मामत ही कहते हैं अक्षराति धामदनी के आदेस ने ऐसा दिखाया है वो हिकमत करके कहने कातात पर यह ऐसा है ऐसे युक्ति से ऐसे कुखुशलता से कौशल से यह दिखाया हमें देखिया इसक बेवरा बैठे बेच खेलवा तो हमें परमदाम में बैठे बैठे ही लगने लगा कि अरे हमारा प्रेम कहा तो हम तो भूल जाते हैं अक्षराती दामदनी काई प्रेम बढ़ा है और उनका दिया हुआ है अमारे पास में यह हमें अनुभव करवा दिया बस इसके लिए यह खेल दिखाया था इस प्रकार समझा रहे है स्रक्रिष्न का नई आलाल की बैठे बीच खिलवाता कहे महामत हुकमे देखाया हमार देख्या इसका बेवरा बैठे बीच खिलवाता बैठे बीच खिलवाता बैठे बीच खिलवाता देखे खिलवाता